Hello students, today we are going to study Maths chapter 5 of class first. Let's start. Chapter 5 Numbers up to thousand. बेटा अभी तक हमने टू डिजिट नंबर के बारे में पढ़ा है। इस चैप्टर में हम थ्री डिजिट नंबर के बारे में पढ़ेंगे। देखो हमें पता है ना बेटा ten ones equal to one ten के होता है और इसी तरह ten tens equal to one hundred के इक्वल होता है। देखो कैसे ten ones equal one ten और इसी तरह ten tens equal to one hundred, इनको मिला दिया टेन टेंस को तो ये क्या बन गया, वन हंड्रेड बन गया। अब नीचे इसी तरह हाउ मैनी हंड्रेड्स, कितने हंड्रेड्स हैं आपको पता है इस सारे बॉक्स में छोटे छोटे बॉक्स सारे मिला के कितने हैं, हंड्रेड। ये हंड्रेड, नेक्स्ट में टू हंड्रेड हो गए, नेक्स्ट थ्री हंड्रेड और नेक्स्ट फोर हंड्रेड। ये क्या बन गया, four hundreds equal to four hundred, हम ऐसे भी लिख सकते हैं। इसी तरह ये वन हंड्रेड है, टू हंड्रेड बन गए इन दोनों को मिलाकर, नेक्स्ट थ्री हंड्रेड हो गए, तो यहाँ क्या लिखेंगे, थ्री हंड्रेड्स और बॉक्स में क्या बन जाएगा, three zero zero three hundred. Next अब हम करेंगे exercise five point one. Question one, fill in the blanks and boxes. खाली स्थान और बॉक्सेस भरो। बेटा आपको यहाँ फिलअप दिए गए हैं और बॉक्स में आपको फिल करना है। फर्स्ट आपका किया हुआ है, देखो आपको पता है ये कितने ब्लॉक्स हैं, कितने बॉक्सेस बने हुए हैं, ये हंड्रेड है, तो ये क्या है, वन हंड्रेड। इसे और क्या लिख सकते हैं हम, टेन टेंस भी लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हंड्रेड और हंड्रेड कितने हो गए, ये टू हंड्रेड, तो यहाँ क्या लिखेंगे, टू हंड्रेड्स या फिर ट्वेंटी टेंस। और इसी में नेक्स्ट हंड्रेड, हंड्रेड मिलके टू हंड्रेड और एक और हंड्रेड थ्री हंड्रेड, तो क्या बन गया ये, three hundreds equal to thirty tens. Next hundred, hundred, two hundred, three hundred, four hundred, ये कितने हो गए, four hundreds equal to forty tens. इसी तरह next hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, five hundreds equal to fifty tens. Next hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, six hundreds equal to sixty Tens. Next hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred. ये हो गया seven hundreds equal to seventy tens. Same इसी तरह है hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred. Eight hundreds equal to eighty tens. Next hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundreds. Nine hundreds equal to ninety tens. Question two, count and write, गिनो और लिखो। Then draw beads on the abacus, और बीड्स को अबेकस में ड्रॉ करो। देखो बेटा, यहाँ ये हंड्रेड बॉक्सेस हैं, साथ में एक और है, तो क्या बन गया ये वन हंड्रेड वन बन गया। तो यहाँ पर लिखा हुआ है वंस टेंस हंड्रेड, तो हंड्रेड के नीचे वन और वंस के नीचे वन, तो ये क्या बन गया, जहाँ टेंस के नीचे ज़ीरो फिल कर देंगे, तो ये क्या बन गया वन हंड्रेड वन। इसको हमने यहाँ लिखना है we read one hundred as one hundred one. ठीक है बेटा, अब अबेकस में भी इसे शो किया गया है, यह हंड्रेड के एक वन बीड बना हुआ है, टेंस में ज़ीरो है, तो यहाँ कोई भी नहीं भरेंगे, यहाँ इसको खाली छोड़ देंगे। नेक्स्ट वंस में वन बीड बना देंगे, तो क्या बन गया वन हंड्रेड वन। इसी तरह नेक्स्ट है, देखो ये हंड्रेड है, हंड्रेड के आगे काउंट करो, one hundred one, one hundred two, one hundred three, one hundred four, तो ये कितने बॉक्सेस हो गए वन हंड्रेड फोर, तो इसको लिखेंगे one hundred four. We read one hundred four as, इसका नंबर नेम लिखेंगे one H U N D R E D hundred F O U R four, और इसे अबेकस में शो करेंगे। हंड्रेड में वन बीट बनाएंगे, टेंस में कोई भी नहीं बनेगा, जहाँ इसको खाली छोड़ देंगे, और वंस में one two three four beads बनाएंगे। नेक्स्ट, ये बेटा हंड्रेड बॉक्सेज हैं, काउंट करो one hundred one, one hundred two, one hundred three, one hundred four, one hundred five, one hundred six, one hundred seven, one hundred eight, one hundred nine. तो हम यहाँ क्या फिल करेंगे one hundred nine. We read one hundred nine as, हम इसका नंबर नेम लिखेंगे one H U N D R E D hundred, N I N E nine, one hundred nine. अब इसे अबेकस में शो करेंगे। हंड्रेड में कितने बीड्स बनाएंगे? वन। टेंस में यहाँ ज़ीरो है तो इसको खाली छोड़ देंगे। और वंस में नाइन, वंस में nine, one two three four five six seven eight nine. ठीक है बेटा। इसी तरह नेक्स्ट ये है हमारे हंड्रेड। हंड्रेड के आगे काउंट करो, hundred, one hundred one, one hundred two, one hundred three, one hundred four, one hundred five, one hundred six, one hundred seven, one hundred eight, one hundred nine, one hundred ten. तो यहाँ क्या फिल कर देंगे? वन हंड्रेड टेन। तो इसे कैसे लिखेंगे? We read one hundred ten as one hundred ten. और अबेकस में कैसे दिखाएंगे इसे? हंड्रेड के प्लेस पर वन बीड बनाएंगे, टेंस पर भी वन, और वंस में अब यहाँ क्या है? ज़ीरो, तो इसे खाली छोड़ देंगे। Question three, write the names and draw beads on the abacus. बेटा आपको नीचे रुपीस दिए गए हैं, इसको आप काउंट करोगे और इसका नंबर नेम लिखोगे और अबेकस पे भी शो करोगे। देखो ये हंड्रेड रुपी का नोट है, ये टेन रुपीज़ के नोट हैं और ये वन वन रुपी के कॉइन्स हैं। देखो अब हम काउंट करेंगे, हंड्रेड और hundred two hundred, two hundred ten, two hundred twenty, two hundred thirty, two hundred forty. Next two hundred forty one, two hundred forty two, two hundred forty three, two hundred forty four, two hundred forty five. तो कितने हो गए ये? टू हंड्रेड फोर्टी फाइव। हम इस बॉक्स में लिखेंगे two hundred forty five. We read two hundred forty five as, यहाँ पर हम इसका नंबर नेम लिखेंगे, T W O two, H U N D R E D hundred, F O R T Y forty, F I V E five. अब हम इसे अबेकस में शो करेंगे। हंड्रेड, हंड्रेड में कितने हैं? टू, तो यहाँ कितने बीड्स बनेंगे? टू, वन, टू, और टेंस पे फोर, फोर बीड्स ड्रॉ करेंगे, वन टू थ्री फोर, और वंस पे फाइव, फाइव बीड्स ड्रॉ करेंगे, one two three four five, बन गया two hundred forty five. Next बेटा ये हंड्रेड हंड्रेड के नोट्स हैं और ये टेन का, ये वन वन रुपीज़ के कॉइन है। तो कितने हो गए रुपीज़ ये? Hundred, two hundred, three hundred, three hundred ten, three hundred eleven, three hundred twelve. तो यहाँ क्या लिखेंगे? Three hundred twelve. We read three hundred twelve as, यहाँ पर इसका number name T H R W three H U N D R E D hundred T W E L V E twelve. अब हम इसे अबेकस पे दिखाएंगे। हंड्रेड, हंड्रेड कितने हैं? थ्री। तो यहाँ कितने बीड्स बनेंगे? थ्री। वन टू थ्री। और टेंस कितने हैं? वन। तो यहाँ वन बीड ड्रॉ होएगा। और वंस टू है, तो यहाँ पर वंस पे one two, two beads draw करेंगे। बेटा हमने जैसे ये टू सम किए हैं, इसी तरह नेक्स्ट वन टू थ्री ये सम आप होमवर्क में करोगे। यहाँ से आपका ये होमवर्क है। Next question four, write in hundreds, tens and ones, then draw beads on the abacus. आपको नीचे नंबर लिख दिए गए हैं बेटा, इस पे आपने इसमें लिखना है हंड्रेड, टेंस और वंस लिखना है, साथ में बीड्स को अबेकस पे शो करना है। देखो जैसे फर्स्ट आपको करके दिया गया है, क्या लिखा है नंबर थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव। आप इसको फाइव बताओगे, फाइव कौन सी प्लेस पर है? वंस की प्लेस पर, और फोर टेंस की प्लेस पर, और थ्री हंड्रेड की प्लेस पर। ऐसे करने से आपको इजी हो जाएगा। देखो अब देखो थ्री हंड्रेड बन गया ना, थ्री हंड्रेड्स लिख देंगे और फोर फोर टेंस लिख देंगे और फाइव वंस लिख देंगे। बन गया ना बेटा इजी। और इसको अब एक पे शो किया, हंड्रेड कितने हैं? थ्री हंड्रेड्स हैं, तो यहाँ पर थ्री बीड्स ड्रॉ करेंगे, वन टू थ्री, और टेंस फोर है, तो यहाँ पर one two three four, tens पे फोर बीड्स ड्रॉ करेंगे। और वंस कितने हैं? फाइव, तो वंस पे फाइव बीड्स ड्रॉ करेंगे, one two three four five. Next number है सिक्स हंड्रेड नाइन, यहाँ पर भी लिखेंगे हम पहले वन, टेंस और हंड्रेड। अब देखो इसमें क्या बन गया, six hundreds zero tens nine वंस। अब इसे हम अबेकस पे शो करेंगे। देखो सिक्स हंड्रेड्स, हंड्रेड्स में कितने बीड्स बनाएंगे? Six. One two three four five six. और टेंस में ज़ीरो है तो इसमें कोई भी बीड नहीं बनेगा, इसको खाली छोड़ देंगे। और वंस कितने हैं? नाइन। तो वंस में कितने बीड्स बनेंगे? Nine. One two three four five six seven eight nine. Next कौन सा नंबर है हमारे पास? Four hundred eighty five. इस पे भी हम वंस लिखेंगे, वंस, टेंस और हंड्रेड लिखेंगे। आप देखो क्या बन गया ये, four hundreds eight tens five ones. अब इसे हम अबेकस में शो करेंगे। हंड्रेड्स कितने हैं? फोर। तो कितने बीड्स बनेंगे हंड्रेड में? Four. One two three four. Next tens कितने हैं? एट। तो टेंस पे कितने बीड्स बनेंगे? Eight. One two three four five six seven eight. और वंस कितने हैं? फाइव। कितने बीड्स बनेंगे वंस में? Five. One two three four five. बेटा इसी तरह आगे हम ये वाले सम होमवर्क में करोगे आप। वन टू थ्री सम आपके होमवर्क के। Next exercise five point two, question one. What number does the abacus show? Write in the box. बेटा जो अबेकस नंबर शो कर रहा है उसे बॉक्स में लिखना है। जैसे ये फर्स्ट किया हुआ है, देखो हंड्रेड में कितने बीड्स हैं? One two three four five. तो यहाँ पर फाइव लिखोगे। टेंस पे वन टू, टू बीड्स हैं, यहाँ टू लिखोगे बॉक्स में। फिर वंस में one two three four, four beads हैं तो यहाँ वंस के नीचे फोर लिखोगे। इसी तरह नेक्स्ट कितने बीड्स हैं हंड्रेड की प्लेस पे? वन टू, तो यहाँ क्या लिखोगे? टू। और यहाँ पर कोई भी बीड नहीं है तो यहाँ क्या फिल कर दोगे? ज़ीरो। नेक्स्ट काउंट करो वन टू।
वंस पे टू बीड्स हैं तो यहाँ टू लिखेंगे। तो क्या बन गया ये? Two hundred two. Next count करो हंड्रेड की प्लेस पे beads, one two three four five. तो यहाँ क्या लिख देंगे हंड्रेड की प्लेस पे फाइव। नेक्स्ट वन टू, टेंस पे टू बीड्स हैं तो यहाँ क्या लिख देंगे टू। नेक्स्ट वंस पे one two three, three beads हैं तो यहाँ क्या लिख देंगे थ्री। तो क्या बन गया ये five hundred twenty three. Next hundred पे काउंट करो one two three four five six seven, यहाँ सेवन हंड्रेड और टेंस की प्लेस पर वन टू थ्री, थ्री है तो यहाँ थ्री फिल कर देंगे। वन टू थ्री, वंस पर थ्री है तो यहाँ भी थ्री फिल कर देंगे। क्या नंबर बन गया seven hundred thirty three. Next hundred की प्लेस पर काउंट करो one two three four five six seven eight, तो यहाँ के फिल कर देंगे एट। टेंस पर one two three, three beads हैं, three one two three, ones पर भी थ्री हैं तो यहाँ थ्री लिख देंगे। क्या बन गया एट हंड्रेड थर्टी थ्री। इसी तरह बेटा नेक्स्ट लाइन आप खुद करोगे, ये आपका होमवर्क है। Next question two, represent the following numbers on the abacus. बेटा आपको नीचे नंबर दिए गए हैं, उसको आपको अबेकस पे शो करना है। देखो फर्स्ट आपको करके दिया गया है, जैसे क्या लिखा है नंबर ये फोर हंड्रेड थर्टी सेवन, इसके ऊपर हम लिखेंगे वंस, टेंस और हंड्रेड, तो क्या बन गया फोर हंड्रेड थर्टी सेवन। देखो हंड्रेड की प्लेस पर फोर है तो कितने बीड्स ड्रॉ करेंगे हंड्रेड की प्लेस पर four, one two three four. Next tens, tens पे कितने थ्री, तो कितने बीड्स ड्रॉ किए हैं यहाँ पर one two three. Next ones की प्लेस पर सेवन, तो कितने बीड्स ड्रॉ किए हैं one two three four five six seven. ठीक है बेटा, इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन क्या नंबर है ये फाइव हंड्रेड सेवेंटी नाइन, हम लिखेंगे वंस टेंस हंड्रेड और हंड्रेड की प्लेस पर फाइव है तो हंड्रेड में कितने बीड्स ड्रॉ करेंगे five, one two three four five. Next tens की प्लेस पर सेवन है तो कितने बीड्स ड्रॉ करेंगे seven, one two three four five six seven और वंस की प्लेस पर नाइन, नाइन है तो नाइन बीड्स ड्रॉ करेंगे one two three four five six seven eight nine.
नेक्स्ट नंबर है सिक्स हंड्रेड इलेवन, तो वंस टेंस हंड्रेड लिखेंगे। आप देखो हंड्रेड की प्लेस पर सिक्स है तो कितने बीड्स ड्रॉ करेंगे? Six. One two three four five six. Next tens की प्लेस पर वन, तो कितने बीड्स आएंगे यहाँ पर? वन बीड आएगा, ठीक है। और वंस की प्लेस पर वन है तो यहाँ पर भी वन बीड ड्रॉ करेंगे। इसी तरह बेटा आपको नेक्स्ट सम होमवर्क में करने हैं। टू लाइंस होमवर्क की आपकी। ओके बेटा, thank you, have a nice day.